आज सुबह माया राजनाथ सिंग जी ने मुश्कुरा के मुझे नमस्ते की और मोदी जी बैटे हैं मुश्कुराट नहीं सिरियस नमस्ते भी नहीं करते कहीं मोदी जी ना देख लें प्रोब्लम हो जाएगी वो ही कहानी घरकरी जी की है सचाई है अरे भाई यहोदिया की जल्सका को छोड़ो यह तो भीजेपी वोलों को डराते हैं महंगाई के कारण हिंदुस्तान में हजारों महिलाओं को सुबह पीटा जा रहा है उसके शब्द है मेरे शब्द नहीं है गैस सिलिंडर महंगाई तो आपने गरीबों को महिलाओं को डराने का काम किया शिव जी कहते हैं डरो मत डराओं मत आपने हिंदुस्तान की महिलाओं को महंगाई से हर रोज डराया है अगनिवीर शहीद हुआ लैंड माइन ब्लास्ट में शहीद हुआ मैं उसे शहीद कह रहा हूँ मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहते है नरेंद्र मोधी उसे शहीद नहीं कहते है नरेंद्र मोधी उसे अगनिवीर कहते है आज तक हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री मनिपूर नहीं गए है ऐसा लगता है कि मनिपूर हिंदुस्तान का प्रदेश नहीं है प्रधान मंत्री के लिए मनिपूर स्केट ही नहीं है मनिपूर में सिविल वार हो यह नहीं रही है और एक बार बियान दिया हमने मतलब प्रेशर लगाया हम गए हमने प्रधान मंत्री से कहा एक मेसेज दे दीजिए मनिपूर चले जाएं जनता के वार रक्षा कीजिए ने मेवा गया को किस और मेते इसे दोनों से मिला आज तक नहीं आंसर नहीं मिलेगा मिल नहीं सकता मनिपूर इनके लिए हिंदुस्तान का प्रदेश ही नहीं है मनिपुर है ही नहीं प्रधान मंत्री ने बोला है कि मेरा डायरेक्ट कनेक्शन है भगवान के साथ मैंने नहीं बोला मैंने नहीं बोला ये प्रधान मंत्री के शब्द है मेरे शब्द नहीं है ये प्रधान मंत्री जी ने कहा है पब्लिक में मीडिया को कहा है कि मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मेरा डाइरेक्ट कनेक्शन भगवान के साथ है मैं नहीं बोल रहा हूँ प्रधान मंत्री मोदी जी न बोला है गुजरात में मैं गया टिक स्टाइल ओर्नर्स के साथ मेरी बात हुई मैंने उनसे पूछा नोट बंदी क्यूँ हूई GST क्यूँ हूई साथ बोला अरब पतियों की मदद करने के लिए GST और नोट बंदी की गई है नरेंद्र मोदी जी अरब पतियों के लिए काम करते हैं किसानों को डराने के लिए आप तीन नए कानून लाए प्रदान मंत्री ने उनसे कहा कि ये आपके फाइदे के कानून है सचाई थी कि वो अदानी जी, अम्बानी जी के फाइदे के कानून थे आप बात नहीं करते आप गले नहीं लगते आप उन्हें आतंकवादी कहते हो आप कहते हो ये सब आतंकवादी है जूप नहीं है जूप नहीं है सच है 700 किसान शहीद हुए हमने इस हाउस में कहा कि किसानों के लिए मौन होना चाहिए आपने मौन नहीं होने दिया आपने कहा ये किसान नहीं है आपके मुताबिक ये किसान नहीं थे ये आतंकवादी थे आप देख रहे हैं देश लाइव देश की आवाज नरेंद्र मोदी जी ने भाए डाल दिया उनकी जमीन ले ली उनके घर गिरा दिये और फिर अयोदिया के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को मंदिर के इनॉगरेशन तक नहीं जाने ही मंदिर के इनॉगरेशन चोड़ो उसके बाहर भी जाने anta और इसे लिए आयोदिया की जनता ने सही मेसेड भेजा अच्छा इन्होंने मुझे एक और बात बहली तीन बार इन्हों ने कहा कि तीन बार नरेंद्र बोदी ने टेस्ट किया दो बार क्या मैं अयोदिया से लड़ जाऊ और सर्वेयर्ज ने कहा अयोदिया में मत लड़ जाना अयोदिया में मत लड़ जाना अयोदिया की जंता हरा देगी और इसलिए प्रदान मंत्री वारा नसी गए और वहां बच के निकले तो योदिया की जंता को डराया पूरे देश को डरा दिया मैं आपको बताता हूं आज सुबह में आया राजनाथ सिंग जी ने मुश्कुरा के मुझे नमस्ते की और मोदी जी बैटे हैं मुझे कराट नहीं सिरियस नमस्ते भी नहीं करते कहीं मोदी जी ना देख लें प्रॉब्लम हो जाएगी वह ही कहानी गड़करी जी की है सचाई है अरे भाई या योदिया की जंता को छोड़ो ये तो भीजेपी वालों को डराते है माने प्रतिपश्के देता एक मिट एक मिट एक मिट माने प्रतिपश्के नेता आप सदन के वरिष नेता हैं मेरा आपसे आगर है कि राश्टपती अभी भाशन पर डिवेट हो रही है इसकी गरीमा राश्टपती अभी भाशन की गरीमा रखे ना यह तो अपेक्शा आपसे सब करता है कि आप राश्टपती अभी भाशन पर बोलें नीतिया पर बोलें कारेक्रमों पर बोलें आप वेक्ती गद्रुफ से अगर आप यह उचित मानते हैं तो मुझे कुछ निए लोक तंत्र ने और सम्विधान ने मुझे सिखाया है कि मुझे विपश के नेता को गंभीरता से लेना चाहिए स्थिकर सर आपने कहा कि डिबेट प्रेजिडेंट्स अड्रेस पर होनी चाहिए यह जो मैंने किया है अनुराग धाकुर जी ने अयोधिया की बात की थी अनुराग धाकुर जी ने सनातन धन पर आक्रमन की बात की थी इसलिए मैंने ये किया है मैं दिखाना चाहता हूँ कि आईोधिया में क्या हुआ अधियोधिया की सच्चाई क्या थी प्रेजिदेंट्स डिबेट में उन्होंने बात उठाई थी मैंने बात बंची है अधर फेलाया और ओपजिश्न का रिस्पॉंस एक साथ मिलकर भारत चोड़ो यात्रा सारे के सारे opposition पूरा देश एक साथ मिलकर कन्या कुमारी से कश्मीर तक चला और जो आपने डर खेलाया उसके बारे में यात्रा में बहुत कुछ सुनने को मिला अभी तक याद है सुबह साथ बजे, साथ आठ बजे की बात थी यात्रा में चल रहे थे एक महिला आती है हमारे साथ चलती है मेरा हाथ पकड़ती है और गबराई हुई सी थी तो मैंने पूछा क्या हुआ मुझे कहती है मुझे मार रहा है मुझे मार रहा है मैंने मैंने पूछा कौन मार रहा है कौन मार रहा है मैंने पूछा कौन मार रहा है कहता है मेरा पती मार रहा है मैंने का क्यूं कहती है सुबह का खाना नहीं दे पाई मैंने का क्यों खरीद नहीं पाई महंगाई है महंगाई है खरीद नहीं पाई खाना नहीं पका पाई इसलिए मुझे मार पिटरी है मैंने कहा बेहन क्या करूँ कैसे आपकी मदद करूँ कहते हैं आप कुछ मत कीजिए आप कुछ मत कीजिए आप सिरफ ये बात याद रखिए कि महंगाई के कारण हिंदुस्तान में हजारों महिलाओं को सुबह पीटा जा रहा है उसके शब्द है मेरे शब्द नहीं है गैस सिलिंडर महंगाई तो आपने गरीबों को महिलाओं को डराने का काम किया शिव जी कहते हैं डरो मत डराओं मत आपने हिंदुस्तान की महिलाओं को महंगाई से हर रोज डराया है कुछ दिन पहले मैं पंजाब में अगनीवीर के परिवार से मिला अगनीवीर के परिवार से मिला चोटा सा घर था चोटा सा घर था चोटे से घर में अगनिवीर शहीद हुआ लैंड माइन ब्लास्ट में शहीद हुआ मैं उसे शहीद कह रहा हूँ मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहते है नरेंद्र मोदी उसे शहीद नहीं कहते है नरेंद्र मोदी उसे अगनिवीर कहते है उस घर को पेंशन नहीं मिलेगी उस घर को कमपनसेशन नहीं मिलेगी शहीद का दर्जाँ नहीं मिलेगा और विचारे बैटे हुए थे तीन बहने थी एक साथ बैटे हुए थी रो रही थी आम जवान को पेंशन मिलेगी ज़रूर दुख होगा मगर हिंदुस्तान की सरकार आम जवान की मदद करेगी मगर अगनिवीर को जवान नहीं कहा जा सकता अगनिवीर यूज एंड थो मजदूर है और आप उससे कहते हो उसको आप छे महीने की ट्रेनिंग देते हो छे महीने की ट्रेनिंग देते हो दूसरी तरफ चाइना के जवान को पाँच साल की ट्रेनिंग मिलती है राइफल लेकर उसके सामने ख़़ा कर देते हो उसके दिल में भाई पैदा करते हो एक जवान और दूसरे जवान के बीच में फूट डालते हो कि एक को पेंशिन मिलेगी एक को शहीद का दर्जा मिलेगा दूसरे को नहीं मिलेगा और फिर अपने आपको देश बक्त कहते हो यह कैसे देश बक्त है फिल्म स्टार जैसी फोटो थी उस लड़के की फिल्म स्टार बॉलिवुड स्टार की फोटो थी मैं सोच रहा था देखो इस इस ऀवा ने जान दी श्पीकर सर जैसे गलत नहीं है सर गलत नहीं है सर तर देना चाहता है कि जुद्बते दवरान अत्वा सीबाओं की शुरक्षा के दवरान ये लिए हमारा कोई अगली बीर का जवान सहीर होता है उसके एक करोड लुपे की धनराश्ट सहाइता की रूप में उसके परिवार को महज़ा कराई जानी इस परिवार की दरत बयानी स सब्सक्राइब को जबराश करने की कोजित नहीं की या नी चाहिए संसर्ण नहीं है अधेकर सर देखिए अधेकर सर देखिए राजनाथ सिंग जी की एक राय है मेरी एक राय है सच्चाई अगनीवीरों को मालूम है हमें बोलने की जरुरूत नहीं है अगनीवीर को किस चीज का सामना करना पड़ता है शहीत का दर्जा मिलता है या नहीं मिलता है कॉंपनसेशन मिलता है नहीं मिलता है टेंशन मिलती है नहीं मिलती है वो उसको मालूम है पॉइंट ओपोडर है माने जरु अब सदन के सामने दो स्ट्रेटमेंट हुए एक हुआ दिपस के नेता का दूसरा हुआ मान्या राधनासिंग जी का रक्षामंत्री जी का एक कहते हैं कि एक करोर रुपया नहीं मिलता है सी राधनासिंग ने अधिकरूत रुप से कहा कि मारे जाने वाले अगनीविर को जो सही दोता है उसको एक करोड उपया मिलता है उनको factual position सदन पर रखनी चाहिए मन्यवर यह सदन जूट बोलने की जगा नहीं है मन्यवर यह सच बुलना चाहिए और अगर और अगर यह नहीं रखते हैं तो उनको यह सत्यापन नहीं करते हैं अपने statement का तो उनको सदन और देश से और अगन आगनी वीरों से मापवी मांगनी चाहिए मन्यवर ने अगरे ऑ आगनी वीरोस कि सच्चाई मैंने Florida us पे रखिये है और राजनाथ सिंग नि जी ने भी कहा है जो रेलिटी है वो हिंदुस्तान का सेना को मालॉम है वह अगनी वीरों को मालूम है उनके कहने से या मेरे कहने से कोई फरक नी पड़ता, सच्चाई को उनको मालूम है, उनको मालूम है सच्चाई कौन बोल रहा है। सच्चाई कौन बोल रहा है। और माने विपक्त किनेता राहूल गांधी जी ने तो स्टेटमेंट रखा है। इसमें इनों ने जो कहा है कि रख्चा मंत्री बोलने से क्या फरक पड़ता है। इतना हलका पुलका कैसे स्टेटमेंट दे सकता है लीडर अपोजिशन। जानता है कि अगनिवीर स्केम सेना का स्कीम नहीं है पीमो का स्कीम है। और पूरी सेना जानती है कि स्कीम प्राइम मिनिस्टर का ब्रेंचाइल्ड था। स्कीम सेना का ब्रेंचाइल्ड नहीं था। जैसे जैसे नोट बंदी की गई वैसे ही आर्बिटरी तरीके से। मैं अज्यक्समाद है मैं नेता प्रतिपक्ष से बिनम्रता पूर्वकार नोट करना से आता हूं कि किर्प्यावा सदन को गुमराह करने की कोशिश ना करें। अगनिबीर योजना के संबंध में बहुत सारे लोगों से 158 आर्गनाईजेशन के साथ सीधा संबाद अस्ताफित गुआ है उनके सिधाव लिए गए हैं तब यह अगनिबीर योजना लाई गई है। और बहुत सोश शमशकर यह उजना लाई गई है। और मैं यह भी अस्मश कर देना चाहता हूं। बिना उस संबन्ध में कोई पुदी जानकारी हासिल किये इस तरीके से सदंग को गुबरा करना इसे कदाप उचित नहीं ठारा जा सकता महुद है मैं तो आप से यह अदोद करूँगा इसे सदंग कारवाई से बाहर निकाला जाना जाना जो क्योंकि हम सोचते हैं कि अगनीवीर सेना के खिलाफ है जवानों के खिलाफ है देश बक्तों के खिलाफ स्कीम है हम इस स्कीम को नहीं चाहते हैं पहली बार हिंदुस्ताइन की हिस्ट्री में जनता से स्टेट्स छीने गए हैं जम्बू कश्मीर लदाग से आपने पहली बार स्टेट्स छीना है मनिपूर को मनिपूर को आपने सिविल वार में डुबा दिया है मनिपूर को आपने और आपकी योजनाओं ने आपकी पॉलिटिक्स ने जला दिया है और आज तक हिंदूस्तान के प्रधान मंत्री मनिपूर नहीं गए है ऐसा लगता है कि मनिपूर हिंदूस्तान का प्रधेश नहीं है प्रधान मंत्री के लिए मनिपूर स्टेट ही नहीं है मनिपूर में सिविल वार हो इनी रही है और एक बार बियान दिया हमने मतलब प्रेशर लगाया हम गए हमने प्रधान मंत्री से कहा एक मेसिज दे दीजिए मनिपूर चले जाएए जनता गिवार रक्षा कीजे नहीं महवा गया कुकिज और मेटे इससे दोनों से मिला आज तक नहीं आंसर नहीं मिलेगा मिल नहीं सकता मनिपूर इनके लिए हिंदूस्तान का प्रदेश ही नहीं है मनिपूर है ही नहीं मनिपूर ही नहीं ना होम मिनिस्टर के लिए ना प्रधान मंत्री के लिए ही नहीं एक्जिस्ट नहीं करता वो हैं ही नहीं कि मैंने अपने आखों के सामने हाँ मैं औरतों की बात कर सकता हूँ मैं कर सकता हूँ आप अपने संगठन में महिलाओं को नहीं डालते हो मगर मैं औरतों की बात कर सकता हूँ मुझे कहती है मैंने अपने आखों के सामने मेरे बच्चे को गोली मारी गई मैं भागना नहीं चाहती थी मैं मरना चाहती थी उसके साथ मरना चाहती थी मुझे घसीट के वहां से ले गए और फिर मेरे मेरे को अपने बच्चे की फोटो दिखाती है कापती हुए ऐसे फोटो दिखाती है ये आपकी योजनाओं का नतीजा है आपको शर्मानी चाहिए एक दिन प्रधान मंत्री आठ बजे कहते हैं पता नहीं फाइन टूनिंग हो गई भगवान के साथ डाइरेक्ट मेसेज भगवान त नहीं बोलाए जुए प्रधान मंत्री ने बोलाए किмеरा डायरेक्ट नेक्शन हे भगवान के साथ मैंने नहीं बोलाए मैंने नहीं बोला यह एक मित? मानि राउल गांदी जी एक मिट मानि सुवश एक मिट प्लीज एक मिट एक मिट प्रभी शंकर जी प्लीज एक मिट मानिये सदश्य गंद आप वरिष नेता हैं सदन के नेता होते मानिय प्रधा मनती जी और हम सब को मानिय प्रधान मनती जी का सम्मान करना चीए ये सदन में हमेशा उच्छी कोठी की परंपा मर्याद आ रही है प्रधान मंत्री जी ने कहा है पुब्लिक में मीडिया को कहा है कि मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मेरा डायरेक्ट कनेक्शन भगवान के साथ है में नहीं बोल रहा हूँ प्रधान मंत्री मोदी जी ने बोला है तो पता नहीं उस टाइम आठ बजे भगवान का मेसेज आया होगा हिंदुस्तान के हिंदुस्तान होई होई मगर फिर स्री राम ने आपको दूसरा मेसेज दे दिया हिंदुस्तान भगवान का मेसेज आया होगा मोदी जी नोटबंदी कर दिया है नोटबंदी कर दिया है कि टायरेक्ट वपर से आया मेसेज ओडर आया हिर और और अलग अलग ओडर आते हैं अदानी जी वाल ओडर आता है बंबैए एपोट अदानी mesmo ौडर आता है खटा खट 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 ओडर आते हैं तो नोटबंदी कर दी small और medium businesses जो हैं जो हिंदुस्तान की रोजगार की रीड की अट्टी है backbone है उड़ा दिया उड़ा दिया खतम कर दिया आज नतीजा ये है कि ये जो भी करना चाहें करें हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता जॉब creation backbone is broken finish खतम नोटबंदी की गल्ट GST लागू की उड़ा दिया अब मैं सोचता हूँ पहले मैं सोचता था ये पता नहीं कैसे हुआ अब मैं समझता हूँ कि ये अधानी जी अंबानी जी जैसे लोगों के लें किया गया था ये रास्ता साफ करने का तरीका था रास्ता साफ करने का तरीका था income tax department के पीचे पढ़ा रहता है GST demonetization 24 घंटा उनको तंग करते हैं उनके cash flow को restrict करने की कोशिश करते हैं cash flow को crush करने की कोशिश करते हैं कि वो परे हड़ जाएं और Arab पती उनकी जगा ले लो आप किसी भी छोटे भी अपारी से पूछ लो किसी भी small and business small medium business owner से पूछ लो ये आपको बता देगा गुजरात में गया textile owners के साथ मेरी बात हुई मैंने उनसे पूछा नोट बंदी क्यों हुई GST क्यों हुई साफ बोला साफ बोला Arab पतियों की मदद करने के लिए GST और नोट बंदी की गई है नरेंद्र मोधी जी Arab पतियों के लिए काम करते हैं सीधी जबात मैं जाता रहता हूँ और आपको गुजरात में हराएंगे इस बार आप लिखके ले लो लिखके ले लो आपको opposition इंडिया गटबंदन गुजरात में हराने जा रहा है किसानों को धराने के लिए land acquisition बिल जो हम लाएं थे उनकी जमीन की रक्षा करने के लिए उनको सही compensation देने के लिए उसको आपने खतम कर दिया यहां कोशिश की करने ही पाए तो states में खतम कर दिया खतम कर दिया हर state में आपने खतम कर दिया अगर आप जानते नहीं हो चेक कर लो हर state में हर state में हर बाजपा की state में खतम कर दिया हर बाजपा की रुटेंट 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 में खतम कर दिया कि पासर बार बार खड़े ओकर अंदा कुरे भाशब को अक्तम करें वाई रोड़न नहीं वाई रोड़न नहीं है वाई रोड़न नहीं है इनको बैटने के लिए नहीं कहा जारा इनको बैटने के लिये नहीं कहा जारा किसानों को आप किताब लिखे क्यों खड़े हो, कानून बना चाते हो, आप क्या बोलना चाते हैं कानून से बताओ इस डीकर का डारेक्शन है सर, इस डीकर का डारेक्शन इसको पंदर है आप नें चाते हैं कोई भी मेंबर यदि अपनी बाते कहना चाता है जयसे अगनिवीर के बारे में नहीं ने कहा या इस्टेट के बारे में कहा उनको उथेंटीकेट करना पड़ेगा नहीं तो मादीवान पढ़ेगा यह आपका डारेक्शन है एक सापंधरा एक और एक सापंधरा दो इसी लिए वो जा बाते करें उसको अथेंटिकेट करें चाहे अगनीवीर के लिए चाहे वो किसानों के लिए करें या आपका डिरेक्शन है तो किसानों को जो हमने लैंड अक्विजिशन बिल तियार किया था सही मावज़ा दिलाने के लिए उसको आपने रद किया उसके बाद किसानों को डराने के लिए याद रखे शिवजी कहते हैं दरो मत दराऊ मत किसानों को डराने के लिए आप तीन नए कानून लाए प्रणान मंत्री ने उनसे कहा कि ये आपके फाइदे के कानून है सचाई थी कि वो अदानी जी अंबानी जी के फाइदे के कानून थे हिंदुस्तान के सारे के सारे किसान खड़े हो जाते हैं आज तक आज तक सड़क ब्लॉक है अगर आप वहाँ जाएंगे आज तक आपको दिखेगा कि वो सड़क जिस पे किसान आये थे वो आज तक बंद पड़ी हुई हर्याना में दो जगा किसान कड़े हो गए कहते हैं नहीं यह हमारा नहीं है आप हमार से हमारी महनत का फल चीनना चाते हो हम इस बात को एकसेप्ट नहीं करेंगे आप उनसे बात नहीं करते आप उनको आप उनको कहते हो आप बात नहीं करते आप बात नहीं करते आप गले नहीं लगते आप उन्हें आतंकवादी कहते हो आप कहते हो ये सब आतंकवादी है जूप नहीं है सच है सच है मानेवर मैं समझ रहा हूँ कि विपक्ष को निताइना के पहली बार बोल रहे है मगर नियमों के पुष्टक के बाहर वो नहीं जा सकते ये स्ट्रेट्मेंट करें कि हम कहते हैं कि किसा नातंकवादी तो कैसे सदन में चल सकता है मानेवर आप एक तरफा नियमों के उपर जाकर उनको रियायत दे रहे हूँ मानेवर हमें संदक्सित करिया ऐसे नहीं चलता है साथ सो साथ सो किसानों ने साथ सो किसानों ने साथ सो किसान शहीद हुए हमने इस हाउस में कहा कि किसानों के लिए मौन होना चाहिए आपने मौन नहीं होने दिया आपने कहा ये किसान नहीं है आपके मताबिक ये किसान नहीं थे ये आतंकवादी थे देखिए आपकी अईलाइस से नहीं है वो भी सहमत है कौर जी सहमत है, देखिए हमारी ज़रुद नहीं है वो सहमत है आपसे मानिय किसान क्या मांग रहा है स्पीकर सर किसान क्या मांग मेरा यागर है आपकी पार्टी का समय नहीं बचेगा दोले है पुरा स्पीकर सर किसानों ने मांगा किया स्पीकर सर किसानों ने मांगा किया स्पीकर किसानों ने सिर्फ ये कहा कि अगर 16,0,0, Day रूपे अरपतियों का करजा माफ हो सकता है तो हमारा भी थोड़ा सा कर दिजिए किसान ने ये कहा कि हर परॉड़क्त के लिए सही प्राइस मिलती है हमें भी MSP दे दीजिए और आप लोगों ने कहा किसान का कर्जा माफ नहीं होगा और MSP नहीं मिलेगी माने अब बेच्पोद है ये गलत बियानी कर रहे है MSP, MSP सरकार दे रही है और ये मोदी जी की सरकार है जो तो उस्पादन की लागत पर कम से कम 50% माने अब बेच्पोद है उस्पादन की लागत पर कम से कम 50% जोड़ कर MSP दी जा रही है और नहीं दी जा रही है सक्टापित करे माने अब बेच्पोद है ये गलत बियानी कर रहे है ये सदन को गुम्रा कर रहे है गलत बियानी कर रहे है अज भी MSP पर खरीद जा रिये हैं। और अभी अभी चोड़ खरीद के फसलों के MSP ये बताएं जब इनकी सरकार थी, तब MSP कितनी ती नियुक्त परать बाद कितनी होती ती, और समय खरीद कितनी होती थी, आज भी MSP पर खरीद जारी है, माणिया द्थि, पहोता है, ये गलम प्राम ही नियुशित रहे है कर रहे हैं ये सक्तापित करें इसको जा करें इसको करें देखा रहे है। इनका इनका इना जारह है अज़ी कमेटी कमारी है वें स्पिकर सर MSP स्पिकर सर MSP MSP with legal guarantee स्पिकर सर the issue is MSP with legal guarantee not just MSP MSP is being given the issue is किसांस want MSP with legal guarantee which you are not ready to give them तो किसानों में आपने डड़ डाला भाय डाला महिलाओं में महंगाई गैस सिलिंडर सेना में अगनिवीर हर व्यक्ति के लिए आप लोग ने भाय का कोई ना कोई पैकेज दिया गिफ्ट दिया तौफा दिया स्टुडेंस की बात करते हैं जो आप आप 2000 साल पहले की बात करते हो थोड़ी सी भविश्य की भी बात कर देते हैं इंडिया की फ्यूचर की बात कर देते हैं रोजगार तो आपने खटम कर दिया नोट बंदी, GST जो आपने स्मॉल और मीडियाम बिजिनसेस थे उनको खटम करके युवाओं को आर्मी में opportunity मिलती थी अगनीवी रोम के लिए आपने दे दिया वो खतम कर दिया, रास्ता ब्लॉक कर दिया पब्लिक सेक्टर को आप प्राइबिटाइज करते हैं वो रास्ता बंद कर दिया और अब एक निया fashion लिकला है NEET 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 प्रोफेशनल एक्जाम को आपने कमर्शल एक्जाम में बदल दिया है NEET is not a professional exam NEET is a commercial exam NEET में एक student तॉपर हो सकता है excellent student हो सकता है मगर अगर उसके पास पैसा नहीं है medical college में नहीं जासा simple सी बात NEET का पास्मार्ट 20-22% है वो पूरा का पूरा exam पूरा का पूरा exam अमीर बच्चों के लिए बनाया दिया है कोटा में पूरे के पूरे exam को आपने सेंट्रलाइज किया हजारों करोर रुपे बन रहे है हजारों करोर रुपे बन रहे है और commercial paper जो आपने बना रखे हैं commercial exams साथ साल में सतर बार paper लिखे हैं प्रेजिडन्स अड्रेस में ना NEET की बात होगी ना अगनीवी की बात होगी ये बाते नहीं होगी और हमने कहा पिकर सर हमने कहा कि एक दिन का discussion अलाओ कर दीजीए हम आपके साथ खड़े होके इसको resolve करना चाहते हैं institutional failure है हम आपकी मदद करना चाहते है resolve करना चाहते है सरकार कहते है नहीं discussion नहीं होगा भविश्य का discussion हो इनी सकता तो ये आलत है देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और बेल का बटन जरूर दबाए